नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है राहूल और आज मैं आपको रिव्यू दूँगा अशोक लेलेंड 16-12 गाड़ी का जो की काफी शांदर गाड़ी है इस प्राइस सेग्मेंट में और छे विलर गाड़ी है और देख सकते हैं गाड़ी काफी सुंदर बनी हुए है रेडियम का का काफी अच्छा हुआ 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 है गाड़ी पे और सारा ही काम बहुती तसरली बक्ष हुआ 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 है और लुक देख सकते हैं आप काफी अच्छी लग रही है और उपर देख सकते हैं बाज लगे हुआ है और नीचे देख सकते हैं पूरा रेडियम का काम बह लगा रहे हैं और काफी अच्छे लग रहे हैं और नीचे देख सकते हैं आप बॉल वगर अलगी हुई है और पूरी डेक्रेशन हुई हुई है और संगली वगारा का भी काम हुआ हुआ है तंडे फ्रेंट टेंडे के नीचे बहुती मचपूर टंडा गाड़ी में आगे कार हुई हुई है और अंतर भी काफी अच्छा बना हुआ है वो भी हम आपको दिखाएंगे और ये साइड में लोई विल्स भी रहते हैं और साइड पीछे जो शीचा है उस पर यूए से का मारका लगा हुआ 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 है और ऊपर टूल पे देख सकते हैं पूरा स्टील वर्क हुआ हुआ है टूल पे और उस पर टला डला हुआ है और बोडी देख सकते हैं थोड़ी सी वोश होने वाली गाड़ी है लेकिन फिर भी बहुत ही चमकता हुआ पेंट हुआ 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 और पीछे के तरह भी पूरा जो डालेगा काम है पूरे डाला जो है गाड़ी का रेडियम से बना हुए है और उपर चैनल पे भी रेडियम लगी हुए है और यह पीछे फट्टे देख सकते हैं आप गाड़ी लोड़ हुए है तो अंतर से तो हम दिखानी पाएंगे लेकिन आप पीछे से देख सकते हों जो आइकट वगयरा है सारे बत्ते पिछले बत्ते पर देख सकते हैं आइकट लगे हुए है जो कि रात को रिफ्लेक्शन का काम करते हैं बहुत ही शांदार रिफ्लेक्ट करती है रात को यह आइकट और यह बोड़ी देख सकते हैं आप 11 बत् और यह देख सकते हैं शोक कर भी लग हुए है ताकि जो आगे का कैबिना उसको शोक अब्रॉक का हो सके और उस साइड कर रहता है राईवर साइड और पीछे की तरफ मिरू भी रहते हैं ताकि आप पीछुक सके और पीछे की तरफ अपने माल पे नजर रग सके हैं और पीछे की तरफ बैटरेस रहते हैं और यहां पर स्विच भी लगा हुआ है बैटरेस जो पावर कट करने के लिए और उस पर खतरा लिखा हुआ है पंजापी में और देख सकते हैं नीचे का व्यू और इंजन जोगा गाड़ी का अशोक लेलेंड का इंजन आपको पता ही होगा कि काफी अच्छा इंजन होता है बहुत ही ज्यादा है वी इंजन बना होता है और चासिस भी देख सकते हैं बहुत ही है वी होती है लेलेंड की खास करके और जो साइट्स मेरे रहे हैं उन पर 300 साल गुरू दिनाल बना हुआ है रेडियम से काफी अच्छा वर्क काड़ी को देख सकते हैं आप पूरी जाली काफी अच्छी लग रही है अगे की लूग का देख सकते हुआ का अशोग लेलेंड का जो मार्क है उस पर पूर्या रेडियम का काम किया गया और फ्रंट मीर में ग्रू गोविन सिंग जी की फोटर लगी हुए और उसके दोनों यह शांदर अंतर का व्यू और विंडॉपर यह देख सकते हैं काफी ज्यादा काम किया हुए जाली लगाई हुए जाली डिजाइन दो कि शींसी कटिंग के साथ लगा हुए और सीट सेड्सके आप बहुती शांदर का ऑधिकी सीट सें और अंतर का बूँ जो आच्छा है देख सकते हैं आप बहुती ज्यादा काम किया गया है गाड़ी के अंदर की तरफ रेडियम का जो कि ड्राइवर ने खुद थोड़ा सा गुद किया है थोड़ा सा कारीगर की मदद से किया हुआ है गाड़ी का मीटर देख सकते हैं और आगी के अंदर भी जो रेडियम लगी ह और अंदर से रिफलेक्ट ना हो लाइट अंदर ना है उसके लिए भी डवल रेडियम लगी हुए और आगे की दरब देख सकते हैं मंदर लगा हुए और वह पर भी लाइट लगे हुए लीडी लाइट लगई हुए और साइड में मीर्स रहते हैं आगे परांधियां देख स अब आप डेशबोर्ड देख सकते हैं, बहुती शानदर डेशबोर्ड की डेकॉरेशन हुई आगे यह देख सकते हैं, कार्टून से बहुती अच्छे लग रहे हैं, गाडी को बहुती जादा सुंदर लुक बनी हुई है गाडी की अंदर से, और अशेशरी आपका शेविं पॉलकेट और रखने के लिए भी बोग बना हुआ साइट में और देख सकते हैं बहुती शानदा गारी अंदर से लग रही है और पीछे की तरफ भी बोक्स बगारा बने हुए है जिसमें आप अपना असैसरी का समान और अराम से रख सकते हूं कपड़े वगार आप अंदर अराम से रख सकते हूं देख सकते हूं और पीछे भी सीनरी लगी हुए है और पीछे वाइस्टोफ वाला भी लगा हुआ है पाइप लगा हुआ कपड़े टांगने के लिए और बहुत ही अच्छा काम हुआ है अगर आपको भी ऐसा काम करवाना तो हमें हमारे नमबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हो, ये हवा वाला वह लगा हुआ है, जिसे अब मिट्टी बगारा गाड़ी में हिसाब कर सकते हो, प्रैशर वाला, और एसी ही लुक में सामने आपके एक गाड़ी खडी है, वह भी इनकी ही गाड़ी है, देख सकते हो, उस पर वाइट कलर में यह गाड़ी बहुत ही अच्छी लगती है जिसपे वाइट और रेड का कॉंबिनेशन बहुत ही गाड़ी को शान्दर बनाता है और देख सकते हो फरंट शीशा और बंपर बहुत ही शानदर शो का भी काम बहुत ही संभाल के यह जो गाड़ी के ड्राइवर हैं और मालक हैं बहुत ही गाड़ी पे पैसे खर्च करते हैं बहुत ही शानदर इस गाड़ी को बना के रखते हैं आपको बाकी देखने से पता लगी रहा हुआ कि कितना अच्छा काम और कितनी संफाल से रखते हैं गाड़ी में बैट भी बहुत अच्छा बना हुआ है और पिछे की तरफ फैन भी रहता है, स्विच इस भी रहते हैं और चार्जिंग के लिए AC-DC कनवर्टर भी रहता है, सारी सुविदा आपको इस कैबिन में मेलेगी ऐसी कोई भी सुविदा नहीं है जो आपको नहीं मिलेगी 10 इंची इस के भूफर्स और स्पिकर्स भी लगे हुए गाड़ी में इसके बेस गाड़ी में अगर शीशे मीरर वगरा बंद कर लेते हों पूरी बेस बनती है गाड़ी में बहुती शांदार आवास बनती है जो कि अजकल गाडियों को भी इसके स्पिकर्स नहीं जो बहुत देते हैं उनसे भी अच्छी ज्यादा आवास सौंड क्वालिटी बनती है अगर आपको भी इसकी जो असेसरी का काम है अच्छा लागा हुआ हो और गाडी अच्छी लगी हो तो लाइक जुरूर किजेगा सब्सक्राइब हमारा यूट्यूब चैनल जूरूर किजेगा और ये वीडिय करके अमको बताना अगर ये और ना अच्छी लगीँ और तो क्या में आपको इस गाड़ी में लगी है इस्काूलिक अधरो क्या बहुता है अगली वीडियो मैं हम आपको कि तो इसलिए हमारे साथ साथ तो मारे यूटुब चैनल को जू सब्सक्राइब केज़ेगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सकें बहुत बहुत धन्यबाद जाहिंत कर दो